अगर मेरा घर अगर बच गया 2-3 दिन में तो ठीक है, नहीं तो मैं अगला वीडियो में दिखाऊंगा कि मेरा भी घर गया। तो ये इस बारिश ने तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर रखा।
Hey guys, it's me Ritesh Kumar Verma and you are watching Verma vlogs. तो गाइस, इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि जो है दो दिन से लगातार बारिश हो रही है और हमारे यहाँ क्या क्या हो गया बारिश की वजह से। यहाँ पे एक दो कोई का घर जो है घर भी टूट गया है और जो फसल था हम लोग का मकई का वो भी मतलब गिर गया है, काफ़ी नुकसान हुआ है। और जो पपीता का जो पेड़ होता है वो भी टूट गया है। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है और बारिश की वजह से घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। तो अभी आप देख सकते हैं कि मैं रूम में हूँ और कल से लाइट भी नहीं आई हुई है। पता नहीं कहाँ का मतलब जो है पेड़ गिरने से जो है तार टूट गया है शायद, तो उसके वजह से लाइट नहीं आ रही है। तो मैं अभी दिखाता हूँ जो है मौसम किस तरह से है। और यहाँ पे मैं अपना खिड़की से मैं दिखा देता हूँ, एक यहीं बगल में एक थोड़ा सा खेती लगा हुआ है। तो मौसम किस तरह से मैं बाहर जाके भी दिखाऊंगा। तो फ़िलहाल अभी यहीं से आप देख लीजिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ बगल में जो है मेरा घर के बाहर, और ये रहा मकई का जो है मकई का खेती लगा हुआ है। और देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा गिरा हुआ, बट उधर जो है पूरा गिर गया है और सही से दिख नहीं रहा होगा आप लोगों को, लेकिन काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। और ये जो पेड़ दिख रहा होगा, ये पेड़ का जो है डाल टूट के नीचे गिर गया है। और जो है अभी फ़िलहाल मौसम ठीक है, पर हल्का फुल्का बूंदाबांदी हो रही है और बारिश हो रही है। तो आप लोग ने देखा खिड़की से दिख रहा था किस तरह से मकई का जो पौधा था मतलब वो किस तरह से टूट गया है और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है सब लोगों का। और अभी जो है धान का जो खेती हो रहा था वो भी लगा के हम लोग मतलब लगाना हो गया था, बट इस पानी की बारिश की वजह से जो है खेत का जो आर होता है वो टूट गया है और काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। और ये बारिश जो है रुकने का नाम नहीं ले रहा है। तो अभी देख सकते हैं, अभी मैं दिखाऊंगा कि जो कुआं भी है काफ़ी ज़्यादा भर गया है और जो पेड़ जो है लगा हुआ है पपीता ये सब का वो भी टूट गया है। तो मैं अभी चलता हूँ थोड़ा छत पे, छत से मैं नज़ारा दिखाऊंगा, उसके बाद मैं चलूँगा अपना जो है बारी जो होता है वहाँ पे लेके चलूँगा, जहाँ पे हम लोग खेती लगाए हुए हैं और जहाँ पे पपीता का पेड़ उड़ जो टूटा हुआ है। तो गाइस चलते हैं, ब्लॉग काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अभी फ़िलहाल मैं इंटरेस्टिंग का नहीं बोल सकता हूँ, ये तो नुकसान हो रहा है हम लोग का। तो चलते हैं, देखते हैं क्या क्या हुआ है। मैं भी सुबह से गया नहीं हूँ बाहर, मैं रूम में ही था।
थोड़ा देर पहले सो के उठा हूँ और अभी जा रहा हूँ घर में। सब लोग बोल रहे थे कि जाके देखो क्या क्या हुआ है, घर में घुसा हुआ है, तो मैं एक बार जाके देख लेता हूँ क्या क्या हुआ है और आप लोगों को भी दिखा देता हूँ। तो ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए। तो चलते हैं अभी छत पे। तो अभी यहाँ पे अंधेरा काफ़ी ज़्यादा है, दिख नहीं रहा है। खिड़की और जो गेट है बंद है, तो मैं उसको खोलूँगा, उसके बाद थोड़ा लाइट आएगा तो देखते हैं। देख सकते हैं अभी जो है बारिश हो रही है और मौसम कुछ इस तरह से है, बादल है पूरा। और अभी 8 साढ़े 8 हो गए हैं सुबह के, पर धूप अभी तक निकला नहीं है। और ज़्यादा डर हम लोग को है ये जो मिट्टी का जो घर है खपड़ेल वाला, अगर 1-2 दिन और बारिश हुआ तो कहीं ये घर भी ना टूट जाए हम लोग का। तो देख सकते हैं, अब दिखा देता हूँ मैं, ये रहा और ये मेरा देख लीजिए कि इस तरह से मकई का जो है सारा ख़राब हो गया यहाँ पे। अब ये मकई मुश्किल हो रहा है कि अब ये होगा या नहीं होगा। और इधर ये है पूरा नज़ारा, सारा टूट के बिखर गया है। और पेड़ भी यहाँ पे जो है डाली भी टूट गया है और उधर भी नुकसान हो गया काफ़ी ज़्यादा। और ये देख सकते हैं यहाँ पे जो घर का बात कर रहा था मैं, यहाँ पे देख रहा होगा सामने, यहाँ पे घर जो है टूट गया है। और बारिश काफ़ी ज़्यादा ज़ोर से होने लगा, मैं जा रहा हूँ वो भी अंदर।
तो मैं पूरा दिखा नहीं पाया सही से, बट जितना भी था हो सका मैं दिखा लिया, काहे कि बारिश हो रही थी और मैं भीग जाता चलता, पर फ़ोन जो था वो भीग रहा था, इसलिए मैं बाहर नहीं रह पाया और मैं अंदर आ गया। अब मैं चलता हूँ, आप लोगों को मैं अपना जो है बोले थे कि दिखाऊंगा कुआं वुआं जहाँ पे है और फसल जो लगा हुआ है वहाँ पे लेके चलता हूँ। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। काफ़ी ज़्यादा रिस्क लेके जा रहा हूँ बारिश में, अभी जो है ठंड भी लग रही है, फिर भी जा रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ। तो गाइस इतना तो कर ही सकते हो। तो अब मैं बाहर आ गया हूँ और चलते हैं कुआँ और जो बोले थे वो सब का नज़ारा दिखाने के लिए। तो देखने के लिए तैयार हो जाइए कितना नुकसान किया है इस बारिश ने, और चलते हैं आगे।
ये रहा कुछ इस तरह से नज़ारा। बारिश में भीगते हुए जा रहा हूँ मैं, और कुछ इस तरह से ज़मीन जो है भीग गया है पूरा। यहाँ से देख लीजिए किस तरह से मकई जो है ख़राब हो गया, पूरा गिर के नुकसान हो गया। और यहाँ देख सकते हैं पानी किस तरह से भरा हुआ है। इधर देख लीजिए पूरा नुकसान हो गया है। अब क्या कर सकते हैं, इस बारिश ने तो हम किसान लोगों का तो जान ही निकाल दिया। और ये रहा घर जो टूट गया है, इधर पानी पूरा भर गया है इधर। अब मैं आप लोगों को कुआं के पास लेके चलता हूँ, किस तरह से कुआं भरा हुआ पड़ा है वो भी नज़ारा दिखा देता हूँ एक बार। अभी थोड़ा इस बारिश से तो पानी से तो निकल जाऊँ पहले। और अभी बारिश हो रही है। अरे बाबा क्या क्या गिर गया है टूट के। ये रहा कुआं और देख सकते हैं कितना ऊपर आ गया पानी, देख लीजिए। और इधर भी कुछ गिर गया है टूट <laughs> टूट के। हाँ, और इधर नुकसान पूरा इधर। तो अभी आप लोग ने देखा कि किस तरह से नुकसान हो गया पूरा। और मैं ज़्यादा देर रुक नहीं पा रहा हूँ, मतलब बारिश की वजह से। फ़ोन पे भी काफ़ी ज़्यादा मतलब बूंद जो है वो गिर के भीग रहा है फ़ोन, तो उसके लिए मैं जा रहा हूँ अब घर। तो जो हो सका मैंने दिखा दिया। और यहाँ से एक बार देख लीजिए पूरा किस तरह से पूरा जो है गिर गया है। तो अब चलता हूँ मैं घर, उसके बाद आगे दिखाता हूँ। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर मेरा घर अगर बच गया 2-3 दिन में तो ठीक है, नहीं तो मैं अगला वीडियो में दिखाऊंगा कि मेरा भी घर गया। तो ये इस बारिश ने तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर रखा है, आप लोगों ने देख ही लिया होगा वीडियो में। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आता तो गाइस दिल से एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही।